नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जॉब विथ पीडी के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों, नाइन्थ क्लास के लिए अपना फर्स्ट चैप्टर नंबर सिस्टम संख्या पद्धति चल रहा था, जिसकी हम 1.5 एक्सरसाइज है वो कर रहे थे। पिछली क्लास में हमने इसका इंट्रोडक्शन पार्ट किया, साथ ही जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो भी हमने पिछली क्लास में कर लिया था। आज हम सेकंड और इससे आगे वाले क्वेश्चन है वो इस पार्ट में हम करेंगे। साथ ही कुछ इंट्रोडक्शन पार्ट हमारा शेष रह गया था, ये जो अपने सेकंड और जो आगे वाले क्वेश्चन है इनसे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है वो आज इस क्लास में हम पहले डिस्कस करेंगे, फिर हम question answer की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, इससे पहले अगर आपको क्लास पसंद आए तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर आप जरूर कर देना। अगर आप पिछली क्लास देखना चाहते हैं तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप पिछली क्लास भी आप जरूर देख लेना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास है। सबसे पहले कुछ महत्वपूर्ण सर्वसमिकाएं हैं, सर्वसमिकाएं के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। इनमें से कुछ सर्वसमिकाएं दोस्तों वो तो आपने पहले एट्थ क्लास में पढ़ ली होगी, एक बार आपका साथ साथ में रिवाइज भी हो जाएगा। अगर आपको अभी याद नहीं है तो अब आपको अच्छे से ये समझ में भी आ जाएगा। तो अपनी फर्स्ट सर्वसमिका है कि अगर आपको a प्लस बी दिया हो, इसके ऊपर इसकी होल स्क्वायर हो, तब आप इसको क्या लिख सकते हो, तब आप इसको लिख सकते हो a square plus two A B plus B square. यानी कि आपको जब भी ए प्लस बी की होल स्क्वायर दिया जाए तब आप इसे क्या लिख सकते हो, A square plus two A B plus B square. आपके मन में डाउट आ रहा होगा, सर ये आप कैसे लिख के बता रहे हो, हमारे समझ में नहीं आया, कुछ एक एग्जाम्पल के माध्यम से हमें समझाओ। तो दोस्तों मान लीजिए कि आपको दिया गया है दो प्लस रूट दो, ठीक है, इसके ऊपर आपको होल स्क्वायर दी गई है। अगर यहाँ पे सीधा दो होता तो ये दो में दो ऐड होकर कितना हो जाता, चार, चार की आप स्क्वायर कर देते आंसर आ जाता आपका सोलह। लेकिन अब ये दो है डायरेक्ट तो इस दो के अंदर ऐड होगा नहीं, तो ठीक है, ऊपर आपको क्या दी गई है, इसकी स्क्वायर भी दी गई, यानी ये तो अपना क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, पहला पद है वो तो ए हो जाएगा, प्लस का सिंबल है प्लस, फिर यह क्या हो जाएगा आपका सेकंड है बी हो जाएगा। इसकी आपको क्या दी गई है, होल स्क्वायर दी गई है, ठीक है, यानी इसकी आपको स्क्वायर दी गई है। इसको हमें सोल्व करना है, तो हम कैसे सोल्व करेंगे, आपके पास फॉर्मूला है फर्स्ट जो अपनी सर्वसमिकाएं वो है ना, कि आप इसको क्या लिख सकते हो, आप इसको लिख सकते हो A square plus two A B plus B square. अब हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मान रखना है, ए का मान कितना है, दो है, ठीक है, दो ऊपर क्या है स्क्वायर, स्क्वायर लगा दी। फिर यहाँ पे क्या होगा, दो हमने दो रख दिया, फिर हमारे ए की वैल्यू रखनी है, ए कितना है दो, फिर गुणा, फिर बी की वैल्यू रखनी है, बी की वैल्यू कितनी है रूट दो, वो रख दी हमने, फिर प्लस का सिंबल हमने प्लस लगा दिया, फिर है बी की स्क्वायर, बी कितना है अपना रूट दो, तो रूट दो की स्क्वायर, ठीक है। अब इसको आगे सोल्व कर लेंगे, तो ये कितना अपना दो, दो की स्क्वायर कितनी होगी चार, ठीक है, प्लस दो का गुणा किससे होगा दो से, तो कितना आ जाएगा चार, फिर आगे कितना है रूट दो, तो ये मान कितना आ जाएगा चार रूट दो, प्लस रूट दो, रूट दो की स्क्वायर है। दोस्तों जब भी रूट दो का गुणा रूट दो से होता है, ठीक है, यानी कि दो रूट में संख्या है और संख्या समान है, तब हमेशा क्या आ जाती है, वही संख्या आ जाती है। यानी दोनों संख्या समान है, दोनों रूट में है, तो वही संख्या मीन्स यहाँ पे क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, प्लस में हमारा दो आ जाएगा। ये कैसे आता है दोस्तों वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, आप चिंता मत करें, ठीक है। एक बार इतना ही आप समझने की कोशिश करें, ठीक है। तो रूट दो का गुणा जब रूट दो से हुआ तो ये कितना आ गया, दो आ गया। आगे जो संख्या जुड़ रही है उन्हें हम जोड़ देंगे, तो चार में आपका दो जोड़ के कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। ये किसी में ऐड नहीं होगा तो इसको हम ऐसा का ऐसा लिख देंगे, यानी कि दो छः प्लस चार रूट दो, ये अपना क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी कि हमें ऐसा मान दिया गया था, ठीक है। इसे हमें क्या करना था, सोल्व दिया, सोल्व करना था, हमें एक व्यंजक दिया गया था, इसे हम सोल्व करेंगे, किस थ्रू कर लेंगे दोस्तों, हम अपनी जो फर्स्ट हमें सर्वसमिका दी गई है इसके थ्रू हम इसे सोल्व कर सकते हैं। यानी ए प्लस हमें बी दिया गया हो, इसकी होल स्क्वायर हमें दी गई हो, इसे सोल्व करना हो तो हम कैसे करेंगे, A square plus two A B plus B square. यहाँ पे ए का मान आपको कुछ भी दिया जा सकता है, ए का मान ऐसे आपको रूट आपको यहाँ पे दे दिया जाए रूट तीन, ठीक है, यहाँ पे दे दिया गया आपका रूट दो, तो फिर आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, इसे तीन रूट के अकॉर्डिंग हम सोल्व कर लेंगे। जैसे यहाँ पे रूट दो था, इसी प्रकार यहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट तीन हो जाएगा। यहाँ पे मान लीजिए कि आपको रूट तीन दिया गया था और यहाँ पे आपको चार दे दिया जाता, तो फिर इसी अकॉर्डिंग ये सोल्व हो जाता। यानी दोनों मान रूट में भी हो सकती हैं, कोई एक मान आपका रूट में हो सकता है, ठीक है, या आपको कुछ और भी दिया जा सकता है, ठीक है। लेकिन आपको याद रखना है, सिर्फ पहला होता है वो ए होता है, तो हमने ए की वैल्यू रखनी है, फिर आपका सेकंड होता है ये बी होता है, हमें बी की वैल्यू रखनी है। ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ हमें जो वैल्यू दी गई है वो वैल्यू की वैल्यू हमें वहाँ पे रखनी होती है, ठीक है। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो अगर दोस्तों आप ये फर्स्ट इंट्रोडक्शन पार्ट समझ गए ना, तो आप क्वेश्चन यूं चुटकियों में उड़ा देंगे, आप बिल्कुल भी आपको ऐसा कंफ्यूज नहीं होगा कहीं पे भी, ठीक है, कोई भी आपका डाउट नहीं होगा, खुद से आप क्वेश्चन सोल्व कर लोगे। मेरा टारगेट यही रहता है कि मैं आपको इस प्रकार समझा दूं कि आपको कोई भी क्वेश्चन दिया जाए आप उसको चुटकियों में सोल्व कर लो। मेरा टारगेट यही रहता है, ऐसे नहीं कि चार क्वेश्चन है, चारों क्वेश्चन मैंने लिख दिए, चारों क्वेश्चन आपको करवा दिए, मैं ऐसा कभी नहीं करता हूं। मैं आपको हर बात बताता हूं कि क्या चीज़ है, वो कैसी आई, ठीक है, ऐसे हमने कैसे क्यों किया, हर क्यों का मैं आपको जवाब देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। अगर आपको क्लास पसंद आती है तब आप लाइक और शेयर करने में यहाँ पे आपको कभी भी कंजूसी नहीं करनी है, बात मैं आपको बार बार बोलता हूँ। हम नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारी जो सर्वसमिका है वो यहाँ पे क्या है, यहाँ तो हमें प्लस का सिंबल दिया गया था, जरूरी थोड़ी हर बार प्लस का हो, अगर हमें माइनस का सिंबल दे दिया जाए तब इसको कैसे सोल्व करेंगे, तो माइनस का सिंबल दे दिया जाएगा तो ए तो क्या अपना प्लस में है, तो ए की स्क्वायर करेंगे तो वो भी किसमें आ जाएगा, प्लस में आएगा, ठीक है। बी है, एक तो ये बी माइनस है, इसके में होल स्क्वायर करेंगे तब होल स्क्वायर का मीन्स क्या होता है, बी का गुणा किससे होगा, माइनस बी से वापस होगा, माइनस का गुणा माइनस होगा क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, बी गुणा बी यानी एक बी एक बी कितने हो जाएंगे, बी की स्क्वायर हो जाएंगे, तो ये क्या आ जाएगा आपका प्लस का बी स्क्वायर आ जाएगा। तो आपको ये तो समझ में आ गया ए स्क्वायर प्लस का कैसे आया, बी स्क्वायर है वो प्लस का कैसे आया, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब ये बचा कि ये माइनस टू ए बी यहाँ पे कैसे आया, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे तो क्या था, प्लस था, क्योंकि दोनों पद किसके थे, प्लस के थे, तो यहाँ पे तो प्लस आया। लेकिन यहाँ पे क्या है, बी क्या है, माइनस का, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका एक माइनस आ जाएगा, ठीक है। यानी कि जब भी आपको दिया जाए ए माइनस बी की स्क्वायर आपको दी गई हो, तब आप इसे कैसे सोल्व करेंगे, तब आप इसे सोल्व करेंगे A square minus two A B plus B square. आपके मन में डाउट आ रहा होगा सर इसे भी कोई एग्जाम्पल के माध्यम से समझाइए, तो चलिए कोई भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो हमने ले लिया दो माइनस रूट तीन, ठीक है, या फिर हम दोनों संख्या एक बार रूट की ले लेते हैं। तो मान लीजिए हमने ले लिया दो रूट तीन, हमने ले लिया दो रूट तीन। तो फर्स्ट है ये तो अपना क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ये अपना क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। इसे हम कैसे लिखते हैं, ए और बी की क्या है, ए माइनस बी की होल स्क्वायर है, तब इसका फॉर्मूला ये सर्वसमिका अपनी क्या है, ये A square minus two A B, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर। ए की वैल्यू कितनी है, रूट दो, तो हमने रूट दो लिख दी, रूट दो की स्क्वायर माइनस टू, ठीक है, ये यहाँ पे कितना है, रूट दो, तो हमने क्या कर दिया, रूट गुणा रूट दो गुणा रूट तीन प्लस बी की स्क्वायर कितनी है, बी की स्क्वायर है रूट तीन, ठीक है, रूट तीन की स्क्वायर। अब दोस्तों रूट दो की स्क्वायर का मीन्स क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, मैंने आपको अभी बताया था, और कैसे होता है ये मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा, पूरा कारण के सहित बताऊंगा, ठीक है। आगे आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा। एक बार आप इतने की समझने की कोशिश करें कि दो रूट दो का मान कितना होता है, दो होता है, तो हमने दो लिख दिया, फिर माइनस ये कितना है, रूट दो है, ये रूट तीन है, ये दोनों मिलके कितने हो जाएंगे, रूट छः हो जाएंगे, गुणा किससे हो रहा है, दो से हो रहा है, आगे प्लस का सिंबल है, ठीक है, ये भी रूट तीन है, ठीक है, रूट तीन गुणा रूट तीन, दो संख्या समान है, दोनों रूट के अंदर है, तो मिलके क्या बना लेंगे, ये संख्या एक है वो बाहर आ जाएगी, यानी कि ये तीन और तीन मिलके क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा, ठीक है। रूट तीन और रूट तीन कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो यानी प्लस का तीन हो गया। ये रूट छः कैसे हुआ, रूट दो और रूट तीन छः कैसे हुआ, ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। ये देखिए दोस्तों पूरा क्रम वाइज चलेगा, ठीक है। अभी मैं इनके एग्जाम्पल आपको करके बता रहा हूँ, आगे आपका पूरा ये क्रम वाइज मैं आपको बताते हुए चलूंगा, आपको कोई भी डाउट है इसमें नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये अपना इसको सोल्व किया तो ये मान आ गया। आगे जो संख्या ऐड हो रही है उन्हें ऐड कर देंगे, जैसे दो और तीन ऐड होकर कितना हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, माइनस दो रूट छः, तो ये अपना आंसर आ जाएगा। यानी जब हम इसको हम सोल्व करेंगे, रूट दो माइनस रूट तीन के हमें होल स्क्वायर दिया गया है, इसको हम सोल्व करेंगे तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा पाँच माइनस दो रूट छः, ठीक है, क्लियर है। फर्स्ट और सेकंड सर्वसमिकाएं दोस्तों आपको समझ में आ गई होगी। मैंने आपको एग्जाम्पल के माध्यम से दोनों को बताने की कोशिश की है कि इससे आपके क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं और इससे आपके क्वेश्चन है वो किस प्रकार पूछे जा सकते हैं, तो आप दोनों को इजीली सोल्व कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं जो अपनी तीसरी हमें सर्वसमिका दी गई है, यानी कि हमें क्या कर दिया, अभी तो प्लस का दिया जा रहा था, दोनों प्लस थे, अभी क्या थे, दोनों माइनस थे, तब तो हमने ऐसे सोल्व कर लिए। अभी हमें एक पद तो इस प्रकार प्लस का दे दे, एक पद हमें क्या कर दे, माइनस का दे दे, तब हमें कैसे सोल्व करेंगे, चलिए उन्हीं पे चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि आपको दिया गया हो तीन प्लस रूट दो, इसी प्रकार तीन माइनस रूट दो, ये तो क्या है ए प्लस बी और ये क्या बन गया ए माइनस बी, ठीक है। दोनों पद समान है ना, दोनों जगह आप देख लीजिए A plus B A minus B. इसे हम कैसे सोल्व करेंगे, हमारे पास सर्वसमिका है, जब भी हमारे पास ये फॉर्मेट बन रहा हो तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं ए की स्क्वायर माइनस बी की स्क्वायर। ए यहाँ पे कितना है अपना तीन है, तो तीन की स्क्वायर माइनस का चिन्ह हमने माइनस लगा दिया, बी की स्क्वायर यानी रूट दो की स्क्वायर, तीन की स्क्वायर हम सब जानते हैं कितनी होती है, नौ होती है, माइनस का चिन्ह हमने माइनस लगा दिया, रूट दो की होल स्क्वायर का मीन्स दोस्तों इसकी स्क्वायर का मीन्स क्या होता है, रूट दो गुणा रूट दो यानी कितना हो जाता है, दो हो जाता है। नौ में से दो घटेगा तो आंसर आपका कितना आ जाएगा सात। यानी कि जब भी आपको तीन प्लस रूट दो माइनस तीन माइनस रूट दो को हम सोल्व करेंगे तब हमारा आंसर कितना आएगा, सात आएगा। किससे, कौन सी सर्वसमिका लगी, जो अपनी तीन नंबर की जो सर्वसमिका दी गई है इस सर्वसमिका के अकॉर्डिंग इसको हम सोल्व कर सकते हैं। अगर एक पद हमारा माइनस का हो, एक पद प्लस का हो, एक माइनस का हो, तब इससे क्या लिख सकते हैं, A square minus B square लिख सकते हैं। अब दोस्तों जरूरी थोड़ी है कि आपको दोनों ये प्लस ही दिया हो, ये माइनस ही दिया हो, या दोनों पद समान दिए जाए, आपको अलग अलग भी तो दिए जा सकते हैं, यानी ए प्लस बी और इस तरफ आपको सी प्लस डी दे दिया जाए, ठीक है। इस पर तरफ तो क्या है दोस्तों ए प्लस बी है, इधर क्या है सी प्लस डी है, तब इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों ये तो क्या हो जाएगा आपका एकदम सिंपल गुणा हो जाएगा। सिंपल गुणा किस प्रकार है कि पहले ये संख्या है ना तो ये तो इससे गुणा होगी, पहली संख्या पहली संख्या से गुणा हो जाएगी दूसरी तरफ, तो यानी ए का गुणा सी से होगा तब ये क्या हो जाएगा ए सी आ जाएगा। इसी प्रकार ए का गुणा डी डी से होगा तो यह क्या हो जाएगा आपका ए डी आ जाएगा। फिर क्या बचा बी, बी का गुणा सी से होगा तब यह क्या आ जाएगा आपका बी सी आ जाएगा, और आपका बी का गुणा डी से होगा तभी आपका क्या हो जाएगा बी डी आ जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ तक क्लियर है। अगर दोस्तों चारों आपको संख्या दी गई हो, चारों प्लस में हो, तब आप इसको इस प्रकार सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर कोई भी संख्या आपको माइनस में दी गई हो नो प्रॉब्लम, इसी प्रकार सोल्व होगा। मान लीजिए कि ये संख्या आपको माइनस में दी गई हो, बी आपको माइनस में दिया गया हो, तब आप कैसे सोल्व करेंगे इसे। तो दोस्तों सबसे पहले पहले संख्या का पहले से गुणा, ये भी प्लस है ये भी प्लस है, तो प्लस का गुणा प्लस होता है तब हमेशा प्लस आता है, तो यानी ए का गुणा सी से होगा तब प्लस में क्या आ जाएगा ए सी आ जाएगा, यहाँ तक क्लियर है। फिर ए का गुणा डी से होगा, ये भी प्लस में ये भी प्लस में, तो यानी प्लस से गुणा प्लस से होगा तब हमेशा क्या आएगा प्लस आएगा, ठीक है। और ए का गुणा डी से होगा तब हमारा आ गया ए डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अब हमारा क्या है सेकंड पद का गुणा फर्स्ट से होगा, तो फर्स्ट का होगा तो ये पहले क्या है माइनस है, ये क्या आपका प्लस है, ठीक है। माइनस का गुणा प्लस से होता है, माइनस का गुणा प्लस से होता है तब हमेशा क्या आता है माइनस आता है, यानी कि बी का चिन्ह माइनस है, यहाँ पे क्या है प्लस है, सी प्लस में है तो यानी ये क्या आ जाएगा माइनस में आएगा, माइनस में क्या हो जाएगा बी का गुणा सी से हो गया, ठीक है। इसी प्रकार ये आपको क्या दिया गया बी माइनस में दिया गया, डी प्लस में दिया गया, प्लस का गुणा माइनस होगा, फिर आगे भी माइनस आएगा और बी का गुणा किससे हो जाएगा डी से हो जाएगा।
अब मैंने आपको बता दिया, अगर आपको ये माइनस में दिया गया हो तब आपको किस प्रकार सोल्व करना है, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं होगी। इनमें से कोई भी पद आपको एक माइनस में दे दिया जाएगा, ठीक है। जो भी पद माइनस का है उससे जो गुणा हो रहा है वो माइनस में आ जाएगा, सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। तो आपको कुछ भी रटना नहीं है। इसमें क्या करना होता है कि पहली का हम पहले से गुणा करते हैं, फिर पहली संख्या का दूसरी से गुणा करते हैं। इसी प्रकार जो हमें दूसरी संख्या दी गई इसका पहले से करते हैं और फिर हम दूसरी संख्या का दूसरी संख्या से गुणा करते हैं। जो चिन्ह है चिन्ह सहित इनको लिख देते हैं। आई होप कि यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। इसके भी हम आगे एग्जाम्पल के माध्यम से सोल्व कर लेंगे, या हम जो अपना सेकंड क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन सोल्व करेंगे ना, ये इसी के अकॉर्डिंग है, ठीक है। ए बी सी डी का मान कुछ भी हो सकता है, कोई मान रूट में हो सकता है, कोई मान रूट में नहीं भी मिले, ठीक है, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पे देखा था ना, कोई मान रूट में कोई मान रूट में नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। आगे हम क्वेश्चन आंसर और सोल्व करेंगे तब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों ये अपनी सर्वसमिकाएं थी, ठीक है। आगे कुछ डाउट आ रहे थे कि सर ये रूट दो है, रूट दो का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों रूट दो, ये रूट ए है ना, इसका अर्थ क्या होता है कि ए की पावर कितनी है, एक बटा दो है, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ पे दो लिखा गया है, दो लिखा गया है, इसके ऊपर कोई भी पावर नहीं है, तो इसका मीन्स क्या है, इसके ऊपर पावर एक है। एक पावर का मीन्स क्या है कि एक है वो गुणा दो का गुणा एक से खुद से एक ही बार होगा, ठीक है। इसी प्रकार दो की पावर दो होती है तो हम क्या करते हैं, दो का गुणा दो से करते हैं, यानी खुद से कितनी बार गुणा होगा, दो बार गुणा होगा। इसी प्रकार इसकी पावर तीन है तो इसकी पावर तीन का मीन्स क्या है कि खुद से तीन बार गुणा होगा, यानी दो है वो खुद से कितनी बार गुणा होगा, तीन बार गुणा होगा। यही तो पावर का मीन्स होता है। जो अपनी 1.6 एक्सरसाइज है ना, उसी एकदम इसी पे आधारित है। इसमें जो आपके अगर आप अभी आपका कोई डाउट रह जाता है ना, तो 1.6 में आपके हर डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे, हर कॉन्सेप्ट से आपके क्लियर हो जाएंगे। एक बार मैं थोड़ा कम समझा रहा हूँ, एक बार जो डाउट आ रहे हैं मैं वही ले रहा हूँ यार, जो इंपॉर्टेंट अभी 1.5 में पढ़ने में जो हमारी इंपॉर्टेंट है वो मैं सोल्व कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको रूट ए दिया गया, रूट ए का मान मीन्स क्या होता है दोस्तों, ये आपका इसकी पावर कितनी है, एक बटा दो है। इसी प्रकार रूट ए का गुणा जब रूट ए से होता है तो मान कितना आता है आपका, ए आता है। कैसे, जिस प्रकार रूट दो का गुणा, ठीक है, रूट दो का गुणा हम रूट दो से करते हैं तो मान क्या आता है आपका, दो आता है। आता कैसे है कि रूट है, इसके ऊपर रूट है, इसका मीन्स क्या है, रूट की पावर दो की पावर कितनी है, एक बटा दो है, गुणा ये भी क्या आपका रूट दो है, तो यानी दो की पावर कितनी है आपकी, एक बटा दो है। जब दोस्तों एक नियम होता है, घातांक नियम होता है, वो भी हम 1.6 एक्सरसाइज में पढ़ेंगे कि जब आधार समान होता है तो घातें हमेशा जुड़ती है। आधार यहाँ पे भी दो है, यहाँ पे भी दो है, तो घातें जुड़ जाएगी, यानी दो की पावर कितनी हो जाएगी, एक बटा दो, ये भी पावर कितनी है आपकी, एक बटा दो। आपको पता है कि आधा और आधा मिलकर हमेशा क्या बनता है, एक बनता है, यानी दो की पावर कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी। और दो की पावर एक का मीन्स क्या होता है, दो होता है, ठीक है। इसका अर्थ क्या हो गया कि जब हम रूट ए का गुणा रूट ए से करते हैं तो इसका मान क्या आएगा आपका, ए आएगा। कैसे आएगा कि ये भी पावर आधी है, ये भी पावर आधी है, आधी और आधी मिलके क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी। एक पावर का मीन्स क्या है, वही संख्या आती है जिसके ऊपर एक पावर है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। इसी प्रकार आपको रूट तीन गुणा रूट तीन। अब आपको समझ में आ गया होगा कि रूट गुणा रूट तीन गुणा रूट तीन तीन क्यों होते हैं। क्यों होता है कि इसकी पावर भी आधी है, इसकी पावर भी आधी है, आधार समान है, यहाँ पे भी तीन है, यहाँ पे भी तीन है, तो घातें जुड़ जाएगी। तो यानी कि तीन की घात आधा प्लस ये आधा, तो ये क्या हो जाएगी, तीन की घात एक हो जाएगी। और एक घात होने का मतलब है कि वही संख्या आती है। आई होप कि यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर किसी के पावर रूट है तो इसका मीन्स क्या होता है, उसकी पावर कितनी है, एक बटा दो, यानी आधी पावर है। इसी प्रकार दोस्तों आपको दिया जाए रूट के अंदर ए और बी दिया जाए तो आप इसे क्या लिख सकते हैं, दोनों को अलग अलग लिख सकते हैं। कैसे, रूट ए अलग लिख दिया, रूट बी आप इसे अलग लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक आपको कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। कैसे लिख सकते हैं आप, मैं थोड़ा सा आपको और एग्जाम्पल के माध्यम से समझा देता हूँ। ठीक है, मान लीजिए कि आपको इस प्रकार दिया गया, आपको यह दे दिया गया दो का गुणा तीन से हो रहा है, ये दोनों किसमें रूट में है, तब आप इन्हें अलग अलग भी लिख सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यानी इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आप सुविधा के अकॉर्डिंग आप अलग अलग लिख सकते हैं। जैसे रूट को अलग लिख दिया, दो को अलग लिख दिया, तीन को अलग लिख दिया। ठीक है, इसी प्रकार आपको इस प्रकार दिया गया हो, यानी कि तीन दो रूट तीन दिया गया हो, दो अलग है रूट के अंदर, तीन आपको अलग दिया गया है, तो भी आप इन्हें क्या लिख सकते हैं, साथ में लिख सकते हैं, कंबाइन लिख सकते हैं, दो गुणा रूट तीन। ठीक है, यानी कि रूट है दोनों के ऊपर एक साथ आ जाएगा। जब हम दो का गुणा तीन से करते हैं तो क्या आ जाएगा, रूट सिक्स आ जाएगा। इसका मीन्स क्या है कि आप रूट सिक्स को क्या लिख सकते हैं, दो गुणा रूट तीन लिख सकते हैं, या आप इसको दो रूट तीन भी लिख सकते हैं, यानी दो रूट अलग तीन रूट आप इसको अलग लिख सकते हैं, किसको, रूट छह को। अगर आपको अलग अलग दिया गया है, इन्हें आप क्या लिख सकते हैं, साथ में भी लिख सकते हैं। रूट सिक्स पहले हमने क्वेश्चन किया था, वहां पे ये हमने काम में लिया था, मैंने आपको बोला था मैं आपको आगे समझा दूंगा। तो ये किस प्रकार आया, ये इस प्रकार आया, आप होपफुली समझ गए होंगे। ठीक है, इसी प्रकार आपको दो अलग अलग रूट में दिए गए हों तो उन्हें आप एक साथ भी लिख सकते हैं। ठीक है, यानी कि आपको साथ में दिए गए हो तो आप इन्हें अलग अलग लिख सकते हो, अगर आपको अलग अलग दिए गए हैं तो आप इन्हें साथ में भी लिख सकते हैं। कैसे, चलिए उसी पे हम चर्चा कर लेते हैं। मान लीजिए कि आपको दिया गया है दो बटा रूट तीन, ये दोनों किस में है, रूट में है, तो आप क्या कर सकते हैं, इन्हें अलग अलग भी लिख सकते हैं। कैसे, रूट दो रूट तीन। अगर आपको ये दोनों अलग अलग दिए गए हैं, आपको सुविधा के लिए साथ में चाहिए तो आप इन्हें साथ में भी लिख सकते हैं, यानी इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी, दोनों एक ही बात है। ये तो दोस्तों आपके कुछ कॉन्सेप्ट थे, कुछ सर्वसमिकाएं थी, वो तो हमने यहाँ तक क्लियर कर ली। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। मैंने बोला था ना कि मैं आप अगर ये सर्वसमिकाएं आप अच्छे से पढ़ लेते हो तो आप क्वेश्चन खुद सोल्व करोगे। ठीक है, स्क्रीन पे आ रहा होगा क्वेश्चन सेकंड। ठीक है, इसमें आपको कुछ व्यंजक दिए गए हैं, इन्हें आपको सोल्व करना है। जल्दी से जल्दी इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। वीडियो को आप पॉज करके भी इसको सोल्व कर सकते हो क्वेश्चन को। जितने क्वेश्चन आप जल्दी जल्दी सोल्व करोगे उतने ही आपको फायदा रहेगा। फिर आपको एग्जाम्पल भी खुद ही सोल्व करनी है इसके सभी के सभी, आराम से हो जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो क्वेश्चन सेकंड है, निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक व्यंजक को आपको सरल करना है। तो हमें फर्स्ट क्या दिया गया है, फर्स्ट हमें दिया गया है तीन प्लस रूट तीन, ठीक है, इसका गुणा किससे हो रहा है, दो प्लस रूट दो से, ठीक है। दोस्तों आप क्या इसको कर सकते हो क्या? अगर आपने कर लिया तो इसका आंसर कमेंट करो। चलिए आगे मैं बता देता हूं। तो दोस्तों हमें ये दिया गया है तीन प्लस रूट तीन और है दो रूट दो से और है। अगर दोस्तों हमें यहाँ पे तीन रूट तीन और दे दिया जाता, अगर दो की जगह हमें यहाँ पे तीन और दे दिया जाता, तब हमारा क्या बन जाता है, मान बन जाता तीन रूट तीन की होल स्क्वायर, ठीक है। ये किस क्या बन जाता, तीन रूट तीन की होल स्क्वायर बन जाता। तब इसको हम कैसे सोल्व कर लेते, ए प्लस बी की होल स्क्वायर वाला यहाँ पे फॉर्मूला लग जाता, इसको हम इजीली सोल्व कर पाते। लेकिन हमें यहाँ के क्या दिया गया है, दो रूट दो दिया, यानी ये हमारा कंडीशन नहीं बन रही है, हमारी कंडीशन अलग बन रही है। तो जो मैंने आपको लास्ट लास्ट सर्वसमिकाएं बताई थी कौन सी, ये तो क्या अपना ए है plus B, A plus B का गुणा अगर सी प्लस डी से होता है तो इसे हम कैसे सोल्व करते हैं, इसको हम सोल्व करते हैं ए का गुणा किससे होगा, पहले सी से होगा, फिर प्लस, फिर ए का गुणा किससे होगा, डी से होगा, फिर प्लस, फिर बी का गुणा किससे होगा आपका, बी का गुणा आपका सी से होगा, और आपका ये बी है इसका गुणा किससे होगा, डी से होगा। ये मैंने सर्वसमिका आपको बताई थी ना, इसमें मैंने यहाँ पे माइनस लेके भी आपको बताया था, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा, फर्स्ट का गुणा फर्स्ट से, फर्स्ट का गुणा सेकंड से, सेकंड का गुणा फर्स्ट से और सेकंड का गुणा सेकंड से, इस प्रकार इसको हमें सोल्व करना है। तो हमारा ए क्या है, ए तो अपना तीन है, तीन का गुणा किससे होगा, दो से, तो बराबर में क्या आ जाएगा, तीन का गुणा किससे होगा, दो से, ठीक है। फिर क्या है, यहाँ पे प्लस है, हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्लस का प्लस लिख देंगे, फिर तीन का गुणा किससे होगा, रूट दो से, तो तीन का गुणा किससे होगा, रूट दो से, फिर प्लस, सभी में सिंबल प्लस है तो आप प्लस प्लस लगा दीजिए, ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। फिर यहाँ पे कितना है, रूट तीन, ये बी है, बी का गुणा सी से होगा, रूट तीन का गुणा किससे होगा, दो से होगा, तो रूट तीन गुणा दो। फिर आपका आगे बढ़ते हैं, ये किसका रूट तीन और ये क्या है आपका रूट दो, तो रूट तीन का गुणा किससे होगा आपका, रूट दो से होगा। चलिए आगे सोल्व कर लेते हैं। आगे सोल्व करेंगे तो तीन का गुणा दो से, यानी कितना आ गया, अच्छा आ गया, प्लस तीन रूट दो को हम तीन रूट दो ही लिख देते हैं, प्लस आगे बढ़ते हैं, ये दोस्तों कितना हो जाएगा, ये आपका दो रूट तीन हो जाएगा। यहाँ पे क्या दोस्तों उल्टा है, यहाँ पे तो क्या रूट दो अंदर है, यहाँ पे रूट दो बाहर है। अगर दोनों तरफ रूट दो दो अंदर होता, यानी यहाँ पे भी कितना होता, ये तीन रूट दो होता, और यहाँ पे भी आपका कितना हो जाता, तीन रूट दो हो जाता, तब ये क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। यहाँ पे भी तीन रूट दो, यहाँ पे भी तीन रूट दो, तो ये क्या हो जाता आपका छह रूट दो हो जाता। लेकिन यहाँ पे क्या उल्टा है, ये यहाँ पे अंदर है, ये यहाँ पे बाहर है, तो यानी ऐड नहीं होंगे, दोनों अलग अलग हो गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको अभी बताया था कि एक तरफ तो आपका रूट का ए होता है, एक तरफ आपका रूट का बी होता है। यहाँ पे कोई भी सिंबल नहीं है तो यानी कि गुणा हो रहा है, यहाँ पे भी यानी गुणा हो रहा है, तो इन्हें आप क्या लिख सकते हैं, इन्हें आप लिख सकते हैं ए रूट बी, यानी दोनों मान को आप एक साथ में रूट में लिख सकते हैं। तो इन दोनों को हम एक साथ में रूट लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ये रूट दो गुणा तीन गुणा दो, तीन गुणा दो का मीन्स क्या होता है, ये रूट में कितना आ जाएगा आपका छः आ जाएगा। अगर आगे कोई और जुड़ रहा है तो इन्हें आप जोड़ दीजिए, अगर आगे ऐड नहीं हो रहा है तो ये अपना आंसर हो जाएगा। तो यानी इसका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका छः प्लस तीन रूट दो प्लस दो रूट तीन प्लस रूट छः। कैसे आया ये अपना कौन सी सर्वसमिका लगी यहाँ पे, A plus B C plus D वाली सर्वसमिका लगी। यह हमारा इस प्रकार ये सर्वसमिका थी। हमने सिर्फ और सिर्फ इसकी वैल्यू पुट की है, कुछ नहीं किया। ए की जगह हमने ए का मान रखा, सी की जगह हमने सी का मान रखा और ये अपना आंसर आ गया। आंसर क्या आया, छः प्लस तीन रूट दो प्लस दो रूट तीन प्लस रूट छः, ये अपना आंसर हो गया। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। इसका सेकंड का अपना सेकंड है जिसके अंदर आपको दिया गया है तीन प्लस रूट तीन और यहाँ पे आपको क्या दे दिया, तीन माइनस रूट तीन। ठीक है, ये तो दोस्तों आप इजीली देखते ही बता सकते हो, इसको तो आप इजीली देखते ही सोल्व कर सकते हो। ये तो कितना है तीन प्लस रूट तीन है, यहाँ पे कितना है तीन माइनस रूट तीन। ये तो दोस्तों इसी प्रकार का तो हमने क्वेश्चन कर लिया था। ये तो क्या आपका ए प्लस बी है और ये क्या आपका ए माइनस बी है। A plus B A minus B, ये सर्वसमिका आपकी क्या बनती है, A square minus B square बनता है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है तीन, तो ये आपकी होगी तीन की स्क्वायर। ठीक है, माइनस का सिंबल माइनस लगा दिया, बी कितना है रूट तीन, तो रूट तीन की स्क्वायर। तीन की स्क्वायर तो हम सभी जानते हैं कितने होती है, नौ होती है। माइनस रूट तीन का स्क्वायर मीन्स क्या हो जाता है, ये रूट तीन और रूट तीन। अभी मैंने बताया था पावर आधी, पावर आधी जुड़ के कितनी हो जाएगी, पावर हो जाएगी एक, यानी तीन की पावर एक, तीन की पावर एक का मीन्स होता है तीन। तो यानी यहाँ पे माइनस में कितना आ जाएगा तीन, नौ में से तीन घटेगा तो आंसर कितना आ जाएगा छः। यानी कि तीन प्लस रूट तीन, तीन माइनस रूट तीन, इसको सोल्व करेंगे तो इसका आंसर कितना आ जाएगा छः आ जाएगा। कौन सी सर्वसमिका लगेगी, सर्वसमिका यहाँ पे बन गई A square minus B square. ये अपना सेकंड क्वेश्चन हो गया। I hope यहाँ तक आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्यों कि इसका जो हमने एक एग्जाम्पल के माध्यम से इसको हमने समझ लिया था अच्छी तरह से। ठीक है, इस पर इस कारण इसमें आपका कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट जरूर कर देना। आपका क्वेश्चन नंबर तीन है, क्वेश्चन है इसमें आपको रूट पाँच प्लस रूट दो दिया गया है, इन दोनों की आपकी क्या दी गई, स्क्वायर दी गई है। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पे कौन सी सर्वसमिका लगेगी, यहाँ पे लगेगी ए प्लस बी की होल स्क्वायर, ये है ये बी है, इसकी होल स्क्वायर लगेगी तो ये क्या हो जाता है A square plus two A B plus B square. अब हमें वैल्यू पुट करनी है, ए की वैल्यू क्या है रूट पाँच, इसकी स्क्वायर प्लस टू टू, ये टू हो गया, फिर ए कितना है अपना रूट पाँच, फिर अपना बी कितना है रूट दो प्लस बी स्क्वायर यानी रूट दो की स्क्वायर। अब इसको सोल्व करना है, रूट पाँच का मीन्स पाँच की स्क्वायर का मीन्स क्या हो जाएगा पाँच आएगा, कैसे है कि पावर आधा पावर आधा गुणा होगी एक होगी, एक का मीन्स पाँच आ जाएगा। फिर आपका प्लस रूट, ये आपका गुणा में कितना है दो, दो लिख दिया, ये कितना है रूट पाँच गुणा दो। अभी मैंने बताया था ना ये दोनों रूट अलग अलग है, तो इन्हें क्या कर सकते हैं हम साथ में एक रूट में भी तो लिख सकते हैं दोनों को, तो हमने एक रूट में लिख दिया। आगे कितना है, रूट दो की स्क्वायर, रूट दो की स्क्वायर का मीन्स क्या होता है, खुद कितना आ जाएगा, दो ही आ जाएगा, ठीक है। आगे चलिए और सोल्व कर लेते हैं। पाँच में दो ऐड हो जाएगा तो ये कितना आ जाएगा आपका, सात आ जाएगा। पाँच में दो ऐड होया तो ये कितना आ गया, सात आ गया, प्लस दो, ये कितना है, पाँच गुणा दो, तो यानी रूट दस, ये अपना आंसर हो जाएगा। यानी रूट पाँच प्लस रूट दो की हमें होल स्क्वायर दी गई है, तो इसको हम सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, सात प्लस दो रूट दस, ये अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका क्वेश्चन नंबर चार है, इसका लास्ट क्वेश्चन है, एकदम अपनी जो सर्वसमिका है उसी के अकॉर्डिंग है। अभी मैंने आपको एक सर्वसमिका बताई थी, उसी से अपना क्वेश्चन हो जाएगा। तो क्वेश्चन आपका इस प्रकार है, रूट पाँच माइनस रूट दो, ठीक है, और फिर आपका रूट पाँच प्लस रूट दो की, ठीक है। ये दोस्तों क्या बन रहा है आपका, ए माइनस बी और ए प्लस बी बन रहा है, ठीक है। ये क्या है, A plus B A minus B वाला आपका फॉर्मूला बन रहा है। तो दोस्तों ये सर्वसमिका क्या थी, A square minus B square थी। पहले दोस्तों हम सर्वसमिका पढ़ रहे थे वो यही है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, लेकिन अब ये क्या इनका क्रम चेंज कर दिया गया है, यानी पहले ये बी इस तरफ था, या सेकंड ए माइनस बी इस तरफ था, अब पहले आ गया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये दोनों गुणा में है, गुणा में मान आप आगे पीछे कहीं पे भी रखो कोई भी इसका फर्क नहीं पड़ेगा। तो यानी यहाँ पे सर्वसमिका कौन सी लागू होगी, सर्वसमिका हो जाएगी ए की स्क्वायर माइनस बी की बी की स्क्वायर वाली सर्वसमिका यहाँ पे लागू हो जाएगी। अब हमें वैल्यू पुट करनी है, ए का मान कितना है रूट पाँच, इसकी स्क्वायर करनी है, फिर बी, बी का मान कितना है रूट दो, इसकी हमें स्क्वायर करनी है। रूट पाँच की स्क्वायर करेंगे तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। माइनस का सिंबल माइनस लगा दिया, रूट दो की स्क्वायर का मीन्स यहाँ पे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। पाँच में से आपका दो घटेगा तो आंसर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो ये तो अपना आंसर है, यानी कि आपको रूट पाँच माइनस रूट दो प्लस रूट पाँच, ठीक है, रूट पाँच प्लस रूट दो दिया गया हो तो यहाँ पे ये सर्वसमिका अपने लागू होगी। इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे तो अपना आंसर कितना आ जाएगा, तीन अपना आंसर आ जाएगा। होपफुली दोस्तों आपको सेकंड क्वेश्चन है अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट है वो जरूर कर सकते हैं, मैं जल्द से जल्द आपके कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अपना क्वेश्चन नंबर तीन है। क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पे है। तो क्वेश्चन नंबर तीन इस प्रकार है, आपको याद होगा कि पाई को एक वृत्त की परिधि, ठीक है, पाई को एक वृत्त की परिधि कि मान लीजिए सी और व्यास जिसे हमें मानना है डी, ठीक है, एक वृत्त की परिधि सी और व्यास डी के अनुपात में लिख सकते हैं। पाई को हम क्या लिख सकते हैं कि एक वृत्त की परिधि, ठीक, और व्यास अनुपात के रूप में हम लिख सकते हैं। अर्थात पाई को हम क्या लिख सकते हैं, पाई बराबर सी बटा डी। सी तो यहाँ पे क्या है, वृत्त की परिधि है, डी क्या है, वृत्त का व्यास है। तो यह तथ्य क्या हो गया दोस्तों, अंतर्विरोध करता हुआ प्रतीत हो रहा है, क्योंकि पाई तो क्या है आपकी एक अपरिमेय संख्या है। तब आप इस अंतर्विरोध का निराकरण है वो आप किस प्रकार करेंगे, ये हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन हमें दिया गया है कि एक वृत्त है, वृत्त की जो परिधि है ये तो अपनी क्या है, सी है, यानी सरकमफ्रेंस, इसको तो हमने मान लिया सी, ठीक है। वृत्त की एक होती है त्रिज्या, त्रिज्या यानी रेडियस जो होती है आर, ठीक है। वृत्त का क्या होता है, एक व्यास होता है जो कि त्रिज्या का दो गुना होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, डी यानी डायमीटर बोलते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो पाई है ना, पाई क्या होता है, वृत्त की परिधि और वृत्त के व्यास का क्या होता है, अनुपात होता है, ठीक है। यह हमें अनुपात होता है, यह तो हमें बोला जा रहा है। अगर ये इस प्रकार दोनों बराबर होते हैं तो ये तो क्या आपकी एक अपरिमेय संख्या, पाई क्या आपकी एक अपरिमेय संख्या। मैंने आपको पहले इसका जो बेसिक बताया था उसमें बताया था कि पाई एक अपरिमेय संख्या है। आप बोलोगे सर पाई का मान तो हम बाईस बट्टा सात लेते हैं, तब अपरिमेय संख्या कैसी हुई है, तो आपके क्या होगा, पी बटा क्यू के रूप में हो गया, पी बटा क्यू के रूप में तो यानी परिमेय, तो अपरिमेय कैसी हुई। तो दोस्तों पाई का निकटतम मान होने के कारण बाईस, बाईस के अंदर हम सात का भाग देते हैं, जो हमारा मान आता है ना तीन पॉइंट एक चार, जो हमारा मान आता है ना वो क्या होता है, पाई के मान के निकट होता है, इसलिए हम क्या करते हैं इसे बाईस बटा सात लेते हैं। पर हकीकत के अंदर पाई का मान बाईस बटा सात नहीं होता है। ये क्या करते हैं हम गणित की कैलकुलेशन इजी करने के लिए हम क्या करते हैं, पाई का मान बाईस बटा सात लिखते हैं, अदरवाइज पाई का मान है वो बाईस बटा सात है वो नहीं होता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या बोला जा रहा है कि पाई है, पाई के इक्वल हमें क्या दिया जा रहा है, सी बटा हमें डी दिया गया है। अगर पाई एक अपरिमेय संख्या है तो इसके इक्वल सी बटा डी कैसे आया, क्योंकि सी बटा डी तो यानी क्या हो गया आपका पी बटा क्यू के रूप में हो गया, ये तो क्या हो गया आपका पी बटा क्यू के रूप में हो गया। अगर ये पी के पी बटा क्यू के रूप में हो गया तो यानी ये तो क्या हो गई, एक परिमेय संख्या हो गई। अगर पाई एक अपरिमेय संख्या है तो इसके इक्वल में आप परिमेय संख्या कैसे ला सकते हो, ये हमसे पूछा जा रहा है, क्योंकि ये तो एक अपरिमेय संख्या है, बराबर में एक परिमेय संख्या कैसे आ सकती है, तो इन दोनों के मध्य क्या हो गया, अंतर्विरोध हो गया, ठीक है, यानी कि दोनों बात एक साथ सही कैसे हो सकती है। तो यही तो हमसे दोस्तों पूछा जा रहा है कि आपको बताना है कि दोनों बात एक साथ सही कैसे हो सकती है, ये अंतर्विरोध है, इस अंतर्विरोध को आप किस प्रकार सही करेंगे ये हमें बताना है। तो ठीक है दोस्तों, ये हमें बताना था। तो पाई ये तो अपनी क्या है, सी तो क्या थी इसकी वृत्त की परिधि थी, ठीक है, डी इसका क्या था, व्यास, सी बटा डी ये किसके बराबर हमें बोला जा रहा है कि ये आपका पाई के बराबर है। तो दोस्तों पिछले चैप्टर में मैंने अभी आपको इसका जो इंट्रोडक्शन करवाया था तब मैंने आपको बताया था कि हम एक अपरिमेय संख्या के अंदर, यानी कि एक अपरिमेय संख्या के अंदर हम परिमेय संख्या का भाग देते हैं, हम एक अपरिमेय संख्या के अंदर एक परिमेय संख्या का भाग देते हैं, या ठीक है, या ऊपर एक परिमेय संख्या होती है, इसके अंदर हम क्या करते हैं, एक अपरिमेय संख्या का भाग देते हैं, इसके अंदर हम एक अपरिमेय संख्या का भाग देते हैं, तब हमेशा हमारा रिजल्ट क्या मिलता है, हमेशा अपरिमेय मिलता है। तब हमेशा रिजल्ट क्या मिलता है, हमें एक अपरिमेय मिलता है। यानी कि अगर हम एक अपरिमेय के अंदर परिमेय का भाग देते हैं या परिमेय के अंदर हम एक अपरिमेय का भाग देते हैं, तब हमेशा हमें रिजल्ट क्या मिलता है, एक अपरिमेय संख्या मिलता है। यानी कि अगर इनमें से कोई भी एक अपरिमेय हो, यानी सी और डी में से कोई भी एक क्या हो आपकी अपरिमेय हो और कोई भी आपकी एक परिमेय हो। अगर दोनों अलग अलग है, एक परिमेय है एक अपरिमेय, तब हमारा मान क्या आ जाएगा, एक परिमेय आ जाएगा, यानी तब ये बात अपनी क्या हो जाएगी, सी हो जाएगी। इसके लिए हमें क्या चाहिए कि सी या डी में से क्या होनी चाहिए, एक कोई परिमेय हो, एक क्या हो, अपरिमेय हो, ठीक है। तो ये परिमेय अपरिमेय कब होती है? अब ये कभी परिमेय अपरिमेय तो हमने तो देखा नहीं है, परिमेय और अपरिमेय कब होती है। दोस्तों हम क्या करते हैं कि मान लीजिए कि हमारी जो कोई वृत्त की परिधि है, इसकी वृत्त की परिधि का हमारे पास मान आया 2.6, हमारा मान आ गया। हम क्या करते हैं कि 2.6 ही मान लेकर हम इसको छोड़ देते हैं। जो हमारा मान है 2.6, इसको 2.6 लेकर छोड़ देते हैं। हम कभी भी इसको आगे चेक नहीं करते हैं कि 2 के बाद में क्या ये 5 4 1 3 2 4 5 1, ठीक है, क्या इस प्रकार चल रहा है क्या या नहीं चल रहा है, इसको हम कभी भी चेक नहीं करते, ठीक है। यानी हम क्या करते हैं, इसका कोई निकटतम मान लेकर छोड़ देते हैं। जैसे ये अपना मान आ रहा था दो छह पॉइंट दो, तो हम क्या करते हैं इसको छह पॉइंट दो ही लेकर छोड़ देते हैं। हम कभी भी आगे चेक नहीं करते कि यह दशमलव प्रसार शांत है या अशांत है, ये मान रुकेगा या नहीं रुकेगा, हम कभी भी चेक नहीं करते। हम क्या करते हैं, इसका एक निकटतम मान लेकर इसको छोड़ देते हैं। हम निकटतम मान लेकर छोड़ते हैं ना, इसी कारण हमें क्या होती है, प्रॉब्लम होती है। किस प्रकार कि हम इसका निकटतम मान लेकर छोड़ देते हैं, तो यानी हम क्या लेते हैं, छह बटा दो ही ले लेते हैं। अब छह पॉइंट दो ले लिया तो हमें क्या लगता है कि छह पॉइंट दो तो यहाँ पे तो क्या दशमलव प्रसार शांत है, दशमलव प्रसार शांत है तो मीन्स ये क्या है, एक है परिमेय संख्या है। लेकिन ये वास्तव में क्या होती है, वास्तव में कई बार क्या हो जाती है, दशमलव प्रसार अशांत होता है, इसका अशांत अनावर्ती होती है, अशांत अनावर्ती होती है, इसका मीन्स क्या होती है, एक अपरिमेय संख्या होती है। होती तो क्या है वास्तव में अपरिमेय संख्या, और इसको हम क्या मान लेते हैं, परिमेय संख्या मान लेते हैं। किस कारण की, इसका निकटतम मान के कारण इसको हम क्या मान लेते हैं, परिमेय संख्या मान लेते हैं। और होती क्या है इनमें से वास्तव में एक अपरिमेय संख्या होती है। तो ये दोस्तों हम गलती करते हैं, यानी कि पाई के बराबर ये सी बटा डी कब आएगा, सी बटा डी कब आएगा, जब इनमें से कोई भी आपकी क्या होती है, एक अपरिमेय संख्या होती है। और इन दोनों में से हमेशा क्या होती है, कोई एक आपकी अपरिमेय संख्या होती है। जब हम एक अपरिमेय और एक अपरिमेय संख्या का भाग देते हैं तब हमारा रिजल्ट क्या आता है, एक अपरिमेय संख्या आता है। ये दोनों कॉन्सेप्ट है दोस्तों जुड़े हुए हैं। आप हो सकता है कुछ कंफ्यूज हो सकते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट बताया था, तब मैंने आपको बताया था कि एक परिमेय संख्या हो, एक आपकी अपरिमेय संख्या हो, ठीक है, अपरिमेय अपरिमेय परिमेय परिमेय, इन दोनों का हम भाग देते हैं तब हमेशा रिजल्ट क्या आता है अपना, परिमेय अपरिमेय आता है। तो पाई क्या है, अपरिमेय, पाई तो अपना रिजल्ट है। हम भाग किसका दे रहे हैं, या तो सी है या परिमेय हो सकता है या अपरिमेय हो सकता है, या आपका परिमेय हो सकता है या अपरिमेय हो सकता है। जब हमारा मान क्या आएगा, पाई आएगा। अब ये परिमेय अपरिमेय कब हो सकते हैं, ये इन दोनों में से हमेशा क्या होता है, एक आपका परिमेय या अपरिमेय होता है। हम क्या करते हैं, इसका निकटतम मान लेकर छोड़ देते हैं। निकटतम मान लेते हैं, जैसे ये मान तो कुछ और था, ये दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्तित था, यानी कभी भी इसका कोई भी एंड नहीं होगा, न इसकी कोई आवर्ती होगी, तो यानी क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा। अशांत यानी क्या हो गई अपनी अपरिमेय संख्या है। लेकिन हम इसे क्या मानते हैं, छह पॉइंट दो लेकर हमने छोड़ दिया, तो यानी इसके हम क्या मान लिया, परिमेय संख्या मान लिया।
लेकिन जबकि ये वास्तव में होती क्या है, वास्तव में अपनी अपरिमेय संख्या होती है। अपरिमेय संख्या इन दोनों में से एक अपरिमेय संख्या होगी तो मान ऑटोमेटिक इसका अपरिमेय आ जाएगा। तो ये इन दोनों में से एक आपकी अपरिमेय संख्या है तो मान तो अपने क्या आएगा, ऑटोमेटिक अपरिमेय संख्या आ जाएगा ना, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट से अपना मान तो अपरिमेय आ जाएगा। और हम क्या समझते हैं कि इनमें से दोनों के दोनों परिमेय है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता है। यानी कि दोनों कथन आना, इन दोनों कथन का क्या हो रहा है, अंतर्विरोध कहीं पे भी नहीं हो रहा है, ठीक है। अतः अतः यहाँ पे क्या है, अतः यहाँ कोई अंतर्विरोध नहीं है, कोई अंतर, कोई अंतर विरोध, कोई अंतर्विरोध नहीं है। हम क्या करते हैं, कभी भी ये लंबाई इसको नापते हैं ना, परिधि को हम नापते हैं तो हम क्या करते हैं कि इसका निकटतम मान ले लेते हैं, जबकि वास्तव में होती तो क्या है, कोई अपरिमेय संख्या होती है इन दोनों में से, होती तो क्या है इन दोनों में से कोई एक आपकी अपरिमेय संख्या होती है। हम इसको क्या मान लेते हैं, भूलवश परिमेय संख्या मान लेते हैं, जिससे अपना ये क्या हो जाता है, मान है वो हमें लगता है कि एक तरफ तो परिमेय एक तरफ परिमेय, इसलिए हमें अंतर्विरोध का लगता है कि अंतर्विरोध है, लेकिन वास्तव में यहाँ पे कोई भी अंतर्विरोध नहीं होता है। क्यों नहीं होता है कि इनमें से एक आपकी अपरिमेय होती है, एक परिमेय होती है। जब एक अपरिमेय के अपरिमेय के अंदर भाग देते हैं तब आपकी एक अपरिमेय मान आता है। दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको अच्छी तरह से समझाने की कोशिश की है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादातर एग्जाम के अंदर आपका क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। जो आपके फर्स्ट क्वेश्चन है, जो आगे इस टॉपिक में अपना परिमेयकरण करना है, उनसे संबंधित आपके ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो उन पर आपको ज्यादा ध्यान देना है। ये तो आपके कई कॉन्सेप्ट से मिलकर आपका एक क्वेश्चन बनता है। ये आपके कई कॉन्सेप्ट थे, इन्हें आपको पता होना चाहिए, तभी आप इस क्वेश्चन को आप सोल्व कर पाओगे, अदरवाइज इसको आप सोल्व नहीं कर पाओगे। किस प्रकार क्या होता है, मैंने आपको हर चीज आपको बताने की कोशिश की है। इसमें पूछा जा रहा था क्या इसमें अंतर्विरोध है, ठीक है, आप इसका निवारण किस प्रकार करेंगे। यहाँ पे कोई भी अंतर्विरोध नहीं है, ये अपना आंसर हो जाएगा। क्यों नहीं है कि इनमें से क्या होती है, हमेशा एक कोई संख्या अपरिमेय होती है। हम क्या करते हैं, निकटतम मान के कारण से परिमेय मान लेते हैं, जो कि हमारी भूल होती है, जिस कारण हमें ये अंतर्विरोध लगता है, लेकिन वाक्य में यहाँ पे कोई भी अंतर्विरोध नहीं है। दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। आज इसमें हमने सेकंड क्वेश्चन है वो सोल्व कर लिया और क्वेश्चन नंबर तीन है वो सोल्व कर लिया, ठीक है। इसका इंट्रोडक्शन पार्ट भी हमने कर लिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे कि रूट के अंदर जो संख्या है उन्हें हम संख्या रेखा पे कैसे दर्शाते हैं, ठीक है। संख्या का परिमेयकरण करना वो काफी इंपॉर्टेंट है, उससे आपके अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो हम नेक्स्ट पार्ट के अंदर सोल्व कर लेंगे, ठीक है। अब ज्यादातर क्लास वो आपकी रेगुलर रहेगी, तो वो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं देखने को मिलेगी। बस आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर है वो आप जरूर कर दिया करें, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन क्लास के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।